नमस्कार मैं हूँ दिवांज की मुईत्रा शनिवार 15 सितंबर एशिया आई देशों का सबसे बड़ा क्रिकेट टोर्नमेंट यानी एशिया कप का आगाज हो चुका है इस महत्वपूर्ण टोर्नमेंट का आयोजन UAE में किया जा रहा है बतादे टीम इंडिया ये टोर्नमेंट इस से पहले 6 बार जी चुकी है और इस बार इस कप पर 7 वी बार कबजा जमाने के इरादे से मैदान पर उत्रेगी एशिया कप 2018 के लिए टीम इंडिया के रेगिलर कप्तान विराट कोली को आराम दिया गया है क्योंकि कोली को आगे लगातार फ्रिकेट खेलना है यही वज़ह है कि एशिया कप के लिए टीम की कमान हिटमैन रोहिद शर्मा के हाथ हुमें है एशिया कप के लिए विराट कोली का ना होना टीम इंडिया के लिए परिशानी वाली बात हो सकती है लेकिन जो टीम एशा कप के लिए चुनी गई है वो टीम पूरी तरह से तक्षम है कि वो इस टोनमेंट को जीत भारत की जोली में सात्वी बार एशा कप दिलाए कप्तान रोहिच शर्मा के आगे जो सबसे बड़ी समस्या होगी वो ये कि विराट कोली की गैर मौजूदगी में वो नमबर तीन पर किस खिलाडी को आजमाएंगे भारत्य टीम को पाकिस्तान के धुरंदरों के खिलाफ मैदान पर उतरना है तो चलिए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि इस टूर्नमेंट में टीम इंडिया की प्लेइंग 11 में कौन-कौन से खिलाडी हो सकते हैं रोहिच शर्मा एशیا कप के लिए रोहित शर्मा टीम इंडिया के कप्तान होंगे और इस टूर्नमेंट के लिए वो ओपनिंग बल्लेबास के तौर पर सबसे परफेक्ट बल्लेबास होंगे और वैसे भी रोहित शर्मा काफी समय से लिमिटेड ओवर फॉर्माट में अपनी टीम के लिए ओपनिंग करते आ रहे हैं इंगलिंग के खिलाब तीन मैजों की सिरीज में रोहित ने 77 की ओसत से 154 रन बनाये थे और उसी फॉर्म को इश्या कफ में भी बरकरार रखना चाहेंगे शिखर धवन कप्तान रोहित शर्मा का ओपनिंग में साथ देंगे टीम इंडिया के गबबर शिखर धवन बत और ओपनर धवन से उमीदे होंगी कि वो टीम को एक बहतर शुरुवात दिलाई अभी हाली में इंग्लिंड में हुई तीन मैचों की वंडे सिरीज में गबबर के बल्ले से सिर्फ 120 रण ही निकले थे ऐसे में धवन से बहतर प्रदर्शन की उमीद होगी टीम इंडिया में विराट कोहली की गैर मौजूदगी में सबसे बड़ा सवाल यही खड़ा होता है कि आखिर नमबर तीन पर कौन सा बल्ले बास बल्ले बाजी करने आए तो इस सवाल का जवाब है लोकेश राहूल भले हैं इंग्लिंड में उनके बल्ले से रन ना निकले हो लेकिन एश्या कप में टीम इंडिया को उनसे काफी उम्मीद होंगी विराट कोली की गैर मौजूदगी में तीसरे नमबर पर केल राहूल की जिम्मेदारियां बढ़ सकती हैं मध्यक्रम को मजबूती देने के लिए केल राहूल को मैदान पर टिक कर बल्लेवाजी करनी होंगी मनीश पांडे मनीश पांडे ने हाल ही में खेले गए क्वाड्रांगिलर कप में अपनी टीम इंडिया बी की जीत में एहम योगदान दिया था उन्होंने टोर्नमेंट में चार पारियों में 306 रन बनाए थे और टोर्नमेंट में सबसे जादा रन बनाने वाले खिलाडी थे पूरे टोर्नमेंट में वो नाबाद रहे जिस वज़े से उन्हें इश्या कप के भार के टीम में जगा दी गई और जिस तरह के फॉर्म में वो अभी हैं उससे उनको नमबर चार पर खिलाया जा सकता है तीम इंडिया के पूफ कप्तान महेंडरी सिंग धोनी अपनी कप्तानी में टीम इंडिया को दो बार एश्या कप का खिताब दिला चुके हैं धोनी के पास तजुर्बे की कोई कमी नहीं है और वो दुनिया के सबसे बहतर फिनिशर माने जाते हैं ऐसे में नमबर पाच पर उनकी भूमिका एहम हो जाती है टेस्ट में भले ही दिनेश कार्तिक को जादा मौके ना मिले लेकिन सीमित ओवरों के खेल में दिनेश अब भी अच्छा कर सकते हैं ऐसे में इश्या कप में भी उनको टीम में जगा दी जा सकती है। दिनेश कार्तिक फिनिशर की भूमी का भी अच्छे से निभा सकते हैं। ओल राउंडर हार्दिक पांडिया टीम इंडिया के सीमित ओवरों के मैच में लगातार टीम में बने हुए हैं। और मौका पढ़ने पर टीम के लिए अच्छा प्रदर्शन भी कर रहे हैं। गेंद और बल्ले दोनों से पांडिया कमाल दिखाने में माहर हैं। भूवनेश्वर कुमार एक तेज गेंद बाज के रूप में भूवनेश्वर कुमार टीम इंडिया की पहली पसंद माने जाते हैं। हाला कि लंबे समय से वो चोट के कारण काफी संघर्श कर रहे हैं। लेकिन अब वो पूरी तरह फिट होकर टीम में अपनी वापसी कर रहे हैं। ॹैसे में टीम मैनेजमेंट उन्हें किसी हाल में ड्रॉप नहीं करने वाली। सीमित ओबरों के लिए कुल्दीप यादव टीम इंडिया के स्टार गेंद बाज हैं। अपनी गेंद बाजी से यादव बल्ले बाजों को चप्मा डे कर विकेट लेने में माहिर है। ऐसे मेश्या कप में भी कुल्दीव्यादव अपना कमाल दिखाने को वेताब है जस्प्रीट बुम्रा मौजूदा समय के नमबर वन वन डे गेनबाज जस्प्रीट बुम्रा को फ्लेइंग 11 में निश्चित शामिल किया जाएगा जस्प्रीट बुम्रा टीम इंडिया की गेनबाजी की एहम कड़ी साबित हो सकते है युजवेंद्र चहल युजवेंद्र चहल काफी समय से टीम इंडिया में नियमित बने हुए है साथी चहल अपनी गेनबाजी से भी प्रभावित करते आ रहे है ऐसे में इश्या कप में भी चहल अपनी गेनवाजी से विकेट जटकने में एहम योगतांग दे सकते हैं देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए बने रही हमारे साथ